जैहिन पहले के जमाने में ट्रांस्पोर्टेशन के लिए हम लोग घोडे और खचर उट वगरा का परियोग करते थे अभी बेसिकली चार्थ मोड है ट्रांस्पोर्टेशन का आप रोड से जा सकते हैं ट्रेन से जा सकते हैं सिप से जा सकते हैं हवायाज से जा सकते हैं हवाय चाहिया होगी, क्या खराबी होगी, यह वर्क कैसे करता है, और इंडिया में यह कब तक आएगा, और आएगा तो क्या चेंजे देखने को मिलेगा इंडिया में, देखें किसी भी ट्रांस्पोर्ट को अगर आप देखेंगे, तो उसके लिए दो सबसे बड़ी बाधा होती, यह होताओअ, दूसरा होता है, एयर का ड्रैग हवा का, आप जैसे कार वग़रा चलती है, इस पे देखेंगे, तो ज्यादे तर जमीन का यह फ्रीक्षिन होता है, यह फ्रीक्षिन इतना टेज होता है कि यह गाडव को रोग देता है, जैसे लो औस ने धालान पर चली है, अब उधी आजेगी, यह समझ में आएगा इसको, तो यह air drag है, air drag बहुत तेज होता है, पेड गिरा देता है, आधी में देखते हो, हवा का क्या गिरा देता है, पेड गिरा देता है, तो यह दो समस्या होती है, इस ही के वज़े से किसी भी चीज में fuel जादे खर्च होता है, या speed जादे नहीं हो पाती है, और अगर speed होती है, तो बहुत जल्दी वो चीज रुख जाती है, तो इन दोनों चीज को हटाने के लिए लाया गया hyperloop का concept, hyperloop में क्या किया जाता है, इसमें friction और air drag दोनों को खतम का दिया जाता है, आपको पता है कि कोई भी magnet होता है, उसका एक south pole होता है, एक north pole होता है, अगर एक और south रखेंगे, दूसरे और north रखेंगे, तो यह चीपक जाएगा, otherwise में यह नहीं चीपकेगा, अगर दोनों north-north है, तो भी नहीं चीपकेगा, दोनो south-south है, तो भी नहीं चीपकेगा, एक ही south रखेंगे, एक north होना चाहिए, एक south, तो इसी का concept में क्या किया जाता है, जो loop मतलब, जो tube बना जाता है, उसकी जो अंदर की दीवारे होती है, यह जिस pole की बनी होती है, मनले इसको भी north pole का बना दीए, और इसके अंदर जो pod चलता है, जो गारी चलेगी, इसकी भी बहाब दीवारों को north बना दीए, या फिर दोनों को south बना दीजे, या दोनों को north बना दीजे, ऐसा कर देने से, दोनों एक दूसरे को धकेलने लगेंगे, और वो चिपकेंगे नहीं, एक तरह से कहिए क वो हवा में तेरेंगे, इससे फायदा ये है कि इस pot में अगर माल लीजे 20 आदमी भी है, 20 आदमी तो अच्छा खासा इसका वेट हो जाएगा, आप 20 आदमी को धकेल नहीं सकते हैं, आप एक चौकी को नहीं धकेल पाएंगे, एक खाली कार है जिसमें कोई नहीं उसको भी धकिल सकते हैं, लेकिन इसमें क्या होगा, कि ये नीचे की इसकी चारोओर की जो दीवारे हैं, ये लूप जो है, वो भी मैगनेट का है, और सेम पोल से ये भी मैगनेट का है, तो आप इस लूप को अंदर जो गाड़ी होती है, इसके अंदर pot जो बलते हुसको हलका सा धके लेंगे, तो आगे चली जाएगे, वहाँ पर, सोचिए, कितने 1000 kg के pot को अगरा हाथ से धके लेंगे, तो आगे चला जाएगा, लेकिन अगर इसी को हम जमीन पर रख देते, जमीन पर आप आटे की बोरी जो 50 kg का है, उसको हाथ से रखेंगे, तो नहीं धकेल पाएगा, क्य ये pipe क्या करते है, air को suck कर लेते है, तो जो हवा आगे से काट रही थी, उसे क्या कर लेते है, suck कर लेते है, तो ये vacuum pump जो होते हैं सब, ये हवा को खीच दिया सब, और magnet क्या किया उपर उछाल दिया, तो ना इसके लिए friction रहा गया, और नहीं इसके लिए अब किसी भी तरह क air drag रह गया, तो इस tube में अगर आप देखेंगे, तो इसमें friction भी नहीं है, और नहीं इसमें air drag है, आप इसके अंदर जो चलते हैं, वो pot, pod चलते हैं, pod जो होता है, जो एक छोटा सा capsule type का होता है, इसमें 20-25 आदमी बैठेंगे, जितनी इसकी capacity होती है, ये train की तरह नहीं होत के बंद कर दिया जाएगा, बंद करेंगे, तो हवा तो साथ में चली जाएगी, तो बंद करने के बाद इधर जो vacuum pump लगे हो, वहा से हवा को निकाल दिया जाएगा, तो बाहर हवा नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो लोग बैठें, उनके लिए हवा है, अंदर परियाप्त हवा रहती है इसके अंदर, इसको बंद कर दिया जाएगा, उसके बाद ready कर दिया जाएगा, अंदर का जो decoration होता है, वो इसी type का देखने को मिलता है, अभी सबसे पहले इसे launch किया जाएगा, देखिए, लास वेगास में तो अभी start हुआ है, human trial कर लिया गया, गरजीन hyperloop के जो धेव उन लोगों ने पहली बार इन ही दोनों लोग ने इसका human trial किया है, यह इसका interior look है, यह दुबई में जो लाए जाएगा, यह उसका look है, तो pod के अंदर इस तरह से लोग बैठेंगे, वो train की तरह नहीं होगा, एक boggy की जैसे होगा वहाँ पर, अब इसमें क्या है, इसका mechanism में क्या काम करता है, समझ यह ध्यान से, इसमें एक linear motor होता है, linear motor इसे आगे धखिलता है, गोल घूमने वाले motor जो आप तो जानती है, linear motor उसे कहते है, जो किसी चीच को आगे धखिलता है, तो इसमें एक linear motor लगा रहेगा, जो continuous आगे क्या करेगा, धखिलते रहेगा, फ्रिक्शन है नहीं तेजी से भागेगा लेकिन इसका जो वैकूम पंप है जो हवाओं को खीच लिया है लेकिन कुछ न कुछ हवाओं को छोड़ देता है तो इसके लिए क्या किया जाएगा इसके आगे एक फैन लगाए जाएगा वो फैन क्या करेगा आगे से हवाओं को ख तो फिर इस इस फैन का काम क्या है वैंज जब यही ब्रेक का काम करेगा उसमें जब कभी भी रोकना है न इसलिए 100% वैकुम नहीं छोड़ा जाता है 90% ही हवा निकाली जाती है हो लगानुकि फी Paste के ने ground को चाहिक हुआ हाग ये पुछलिग आप पर वहा पर अदर्वार Nepoille में के लिए बीवकोफी車 आप ये बड़े साइंटीस ऑफंढल हमें जैसले करेंगे तो इस हिसाब से चलेगा और इसमें बिजली बहुत ही कम चाहिए क्योंकि friction है नहीं रिक्षन रहेगा तो नहीं continuous motor चलाना है एर ड्रेक है नहीं तो बिजली बहुत कम है अभी आगे जाके जब यह बनाया जाएगा जब यह बन के तयार होगा तो आप देखिएगा इ इसी के ऊपर क्या करेंगे लोग solar panel लगा देंगे क्योंकि यह तो ब्रीज के ऊपर से जाता है तो solar panel लगा देंगे और उसी solar panel से दीन के समय डारेक्ट चला देंगे रात के समय इसी battery चार्ज करके लगा सकते है काफी फाइदे मंद होगा जब यह पूरी तरा से रेड़ी हो जाएगा जहां तक आपको ले जाना है आपको ये लेकर ही जाना पड़ेगा इसका concept 200 साल पहले पुराना है जर्मनी ब्रिटेन में इसे पहली बार लगाए गया था जब अध्योगी करांती के समय था लेकिन बाद में वो उतना अच्छा नहीं हो पाया लेकिन इधर जो था उ उस समय वैकूम पंप वगरा उतने अच्छे नहीं थे लेकिन इन्होंने अच्छे से समझाया और इसके लिए कोई उन्हेंने copyright वगरा नहीं कराया इसलिए open source है आप भी चाहें तो अपने घर बना सकते कोई दिक्कत नहीं है तो इनकी कंपनी बहुत जादे है एक green field में इन लेकिन virgin hyperloop जो है वो बहुत तेजी से काम कर रहे है इसी दाम तीनों ने दिया यह अभी बीजी है virgin airlines चलती है यूरोप में उनी का है virgin hyperloop इनके पास पैसे जादे है तो यह सेम concept को ले आके बहुत जादे work कर रहे है दोजा 14 से यह काम कर रहे है अलग अलग countries में इनके मतलब working चालू है ताकि इसे यूज में लाया जा सके इस hyperloop को देखें इस hyperloop के कुछ फायदे भी होंगे तो कुछ घाटे भी होंगे तो फायदा हम लोग पहले समझ जाते हैं फायदा यह होगा है कि इसमें मौसम का कोई असर नहीं पड़ेगा बारिस हो रहा है गर्मी हो रहा है ध जीव से निकलती है ट्रेंट तो इसने जीवों की दुरघटना नहीं होगी परियावरण को कोई लॉस नहीं होने वाला इससे ना कोई धुआ निकलेगा ना कारबन उतसर्जन होगा कोई दिक्कत नहीं होने वाला इससे और लेस एनरजी है उपर से सोलर से चार्ज हो की नी घिस आओट कम करने के लिए हर जगा तो समझ इसा गी इनिक मोबिल घिस आओट के लिए, तो फ्रिक्शन हाइत नहीं है, तो मैंटिननेंस कम है, जब मैंटिननेंस कम है तो इसका कि़ाया बेहुत ही कम रहने वाला है, और शच्पीट तह मैं भूत है पाई भी पैसा देना पड़ेगा क्योंकि हम लोग जमीन पर नहीं जाते हैं जमीन पर लेई नहीं जा सकते हैं जमीन उबणखाबन होती है तो उसके लिए हमें ब्रीच पर ले जाना पड़ता है तो पहले हुज इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा करोडों की खर्च आएगा यह अलग बात है कि एक बार जब यह लग गया तो उसके बाद पैसे बहुत कम लगेंगा तो भाई साथ रेलेवे में भी बिछाने में क्या कम पैसा लगता है रेलेवे में भी करोडों रुपए लगते हैं ट्र अब कर अटो छुँआ करोड़ आथरा दूसरा इसमें इसके अंदर प्रेशर बहुत कम रहे गाहला कि इस पॉट के अंदर प्रेसर रहे गा लेकिन ट्यूब में प्रेशर कम रहेगा, तो उससे क्या होगा, कि जो इंसान जादे सफर करने के आदी नहीं है, तो उनको हलका कान में, दर्द वगरा, वो मेटिंग महसूस होगा, यह तो जहाज में भी महसूस किया जाता है, तो सेम यहाँ भी होगा, नॉर्मल ही होता है, कोई बह पर कर जाएगा 3 गंते में कस्मीर से कन्याक मारी 3 गंते में 12-5-36, 3 गंते में आर पर कर जाएगा, सोची किता जबर्जस्त इसकी स्पीड रहेगी, तो यह समस्या इसमें बहुत जादे आएगी, मतलब इसमें कोई भी सफर आप मिन्टों में कर सकते हैं अगर आपको जाना है मुंबई से पून है तो जो तीन घंटे लगते थे ये उसको टाय करेगा बाइस मिनट में कट से पहुँचा देगा इसमें एक और समस्या क्या है कि अगला 20 मिनट उसके पीछे जाएगा ये फिलहाल की है लेकिन ऐसा नहीं है जब ही कोई चीज का इनोवेशन होता है अब कुद देखिए जब पहली मोबाईल आई थी जो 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 इतना बड़ा था लोड़ा बराबा और आज कल का मोबाईल देखिए तो ये सुरुवात में भले ये है कि एक पॉट है लेकिन आगे जाकर इसमें नए-नए खोज होंगे और ये एक लंबी ट्रेन का रूप ले सकता है आगे जाकर जब मोबाईल बना था तो किसी को नहीं पता था कि एंड्रोइड और आईफोन इतना तगड़ा मार्केट कपजा करेंगे सबसे बड़ी समस्या इसमें भूकम को लेया जा रहा है देखिए जब कभी भी आपकी गाड़ी की स्पीड कम रहती है हलका जटका भी उसको कोई दिक्कत नहीं होता है लेकिन स्पीड जादे होने के वाले से इसमें लोगों का बचना बहुत मुश्किल है लेकिन इतना तो कही सकते हैं कि एरोप्लेन से जादे सुरक्षीत है क्योंकि अगर एरोप्लेन गीरा ना भाई साब बचने का चांथ बहुत कम है ना बराबर है वहाँ पर लैंडिंग के वक्त फिजल उसल गया तो बस सकते हैं जैसे कोजी कोट में उपर गया तो सीदे गया है इसमें क्या है कि अगर हम पॉड को मजबूत बना दे अंदर सीड बेल्ट जादे कर दे तो संभावना एरोप्लेन के तुल्ला में मरने की इसमें बहुत ही कम है भारत में ये मुंबई से पूने के बीच में चलने के लिए था वर्जीन हाइपर लूप इसको बनाने की तैयारी में थी उस वक्त महराष्ट में देवेंदर फडमी जी की सरकार थी इन्होंने इसे अप्रूबल दिया था लेकिन जब सरकार बदल गई उद्भव ठाकरे साब की जब सरकार आई तो इसमें इस प्रोग्राम को रोक दिया गया और कहा गया कि ये बहुत खर्चीला है इसे किसी अन्य देश में या किसी अन्य अस्थान पर ट्राइल किया जाए अगर सक्सेस हो जाएगा तो हम भी ले आदेंगे बुलेट्रें भी हमारे Oke अगर आप गहराओ कि बहुत जादे यूज नहीं है रीजन क्या है कि बुलेट्रें हमयसा बड़े सहरों को के गुजरेगी, छोटे मोठे गाउं से तो जाएगी नहीं, फिर बुलेट रहेगी किस काम किया, लंबे लंबे रूट पर जाएगी, तो जितने बड़े साहर है, वहाँ अल्रेडी हवाई जहाज की फैसिल्टी है वहाँ पर, आप जहाज से तो जाएगी सकते हैं, दोनों का कि ट्रेन की बदहाली का एक्जामपल देते हैं, कि मुगल सराय जो इस्टेशन, जिसका आभी दीन दियाल उपाध्या नम हो गया है, तो मुगल सराय इस्टेशन से बनारस यानि वरानसी की इस्टेशन की बीच की दूरी में है, पंदरा किलोमेटर है, ये पंदरा किलोमेटर दस मिनट में ट्रेन तैक कर सकती है, इससे कोई दिक्कत ने, लेकिन हर एक ट्रेन को वहाँ एक घंटे लगते हैं, आप सेडियूल टाइमिंग देखिएगा न, नेक पर सेडियूल टाइमिंग, कोई ट्रेन अगर बनारस में एक बज़े है, तो मुगल सराय में वो दो बज ही है, कभी सुने है कि वीत मंतरी ने कहा कि इस साल दो ट्रेक के जगह चार ट्रेक किया जाएगा, तब नो होगा, कंजमशन इतना जाते है, ये हाल हो जाता है कि अगर भारत में किसी विद्यार्थी का जो बिहार से चला है दिल्ली एकजाम देने के लिए, अगर कोई ट्रे के लिए ये सबसे बड़ी समस्या है कि हमारी ट्रेने इतनी लेट है, और रोडवीच का तो पूछिये मत, हमारे या जान इतना लगता है ट्रांस्पोर्टेशन पर, अमेरिका के राष्टपती ने एक बार कहा था, कि अमेरिका की सड़के इसलिए अच्छी नहीं है, कि अम आपके लिए कम से कम 6 घंटे चाहिए, 200 किलोमीटर के लिए, लेकिन अगर वही जाना है आपको अमेरिका या ये ये उरोप किसी इव डेवलप कंट्री में, तो 100 किलोमीटर मतलब 1 घंटा, हकिकत में 100 किलोमीटर मतलब 1 घंटा, तो भारत में रोडवेज और इनको जादे देना बहतर है, आप उत्तर परदेश सरकार का एक्जांपल ले लिए, एक्सप्रेस वे भर दिये है उन्होंने, चाहिए वो यमुना एक्सप्रेस हो, पुछली सरकार को भी देखिए, यमुना एक्सप्रेस हो या ग्रीन फिल्ड हो, और वरतमान में भी देख लिए, पुर को एक घंटा से पहले कोई तय ही नहीं कर सकता है हमारे सामने पटना और हाजीपूर के बीच में जब जाम लगा था तो एक एम्बूलेंस में एक आदमी मर गया क्योंकि उसके पास ऑक्सीजन केवल एक घंटे का था और मेरे सामने वह गारी में फसा हुआ था लगबग तीन घंटे से एम्बूलेंस तक निकलने की जगा नहीं होती तो यह सबसे बड़ी समस्या है इसको राज्य सरकार खेंट सरकार से फसता है मोटसाइकिली वाला लेका घुष जाता है से यहां सश्विया के लिए चल यहां पर आपने को यह हाइपर लूप समझ दे है सब कर आई होप आप इस हाइपर लूप को समझ गया हुए बाकी समस्या है धीरे-धीरे साल भोती रहती है समस्या कभी खतम नहीं होग फ्री फायरंबो जबर जस्त खेले आठ की लिंक किये आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देते हैं देखिए का आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि हम इतना खतरनाक कैसे खेल सकते हैं खैर मिलेंगे अगले क्लास में जैहिन